अस्सलाम वालेकुम students, welcome to class 8 math. आज के बेटा इस लेक्चर के अंदर हम कंटिन्यू करेंगे 1.10 एक्सरसाइज को, उसका क्वेश्चन नंबर 10, 11 और 12 हम इस वीडियो के अंदर सॉल्व करेंगे। तो 10 को बेटा हम पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन हमारे पास ये है कि यहाँ पे आपको कॉस्ट गिवन है। Question number 10, the cost of levelling the ground of a circular region. आपके पास एक सर्कुलर ग्राउंड है, ठीक है, उसको आपने लेवल करना है, ठीक है। अब उसके बाद उसकी जो कॉस्ट है पर, uh, वो हमें गिवन है, the cost of travelling, levelling a ground of a circular region is rate rupees 2 per square metre is rupees 4928। ये आपको कॉस्ट गिवन है। तो हम यहाँ पर बेटा कॉस्ट लिख लेते हैं, ठीक है। सिंपल जो हमारे पास कॉस्ट है लेवलिंग की, टोटल कॉस्ट, ठीक है, वो हमें गिवन है रुपीज़ 4928। ओके, अब जो इसका रेट गिवन है, रेट हमारे पास है 2 रुपीज़ पर स्क्वायर मीटर, पर सिंपल लिख लें मीटर स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पर इस तरह से भी आप लिख सकते हैं। ओके, अब हमें एक्चुअल के अंदर इस सर्कुलर रीजन का फाइंड करना है पहले एरिया, उसके बाद इसका जो रेडियस है वो फाइंड करना है। ठीक, देखिए हमारे पास ये होता है सर्कुलर रीजन। अगर बात करें प्रॉपर इसकी डायग्राम की, अब उसके बाद हमने इसका रेडियस फाइंड करना है। अब रेडियस क्या होता है, सेंटर से लेकर सर्कल के किसी पॉइंट तक का डिस्टेंस, इसको बोलते हैं रेडियस, यहाँ तक सेंटर से, ठीक है। तो पहले हम एक तो इसका फाइंड करेंगे एरिया ये सारा, उसके बाद इसका फार्मूला यूज़ करेंगे और इसका रेडियस फाइंड हम फिर कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला हमारा जो मेन टारगेट है, जो हमने यहाँ पर फाइंड करनी चीज़ है, वो क्या होगी, वो एरिया होगी। अब उसका एक फार्मूला आपने याद करना है। फार्मूला होता है cost is equals to area multiply by rate, ठीक है। Cost is equals to area multiply by rate, जो भी आपको यहाँ पर गिवन है, ठीक है। अब हमारे पास कॉस्ट भी है जो कि 4928 है और एरिया हमने फाइंड करना है पहले, जो कि हमने बात की, और रेट हमें यहाँ पे गिवन है 2, ठीक है। अब एरिया फाइंड करने के लिए आप देखें यहाँ पे 2, यहाँ पे क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई, इधर आके डिवाइड होगा इस नंबर से, तो 4928 के साथ आप 2 को जब डिवाइड करेंगे तो हमारे पास एरिया आ जाएगा। सो इसको आप ऐसे लिख लें, एरिया is equals to, ठीक है। इन दोनों को जब आप डिवाइड करेंगे तो हमारे पास इसका फाइनल जो आंसर आएगा वो हम यहाँ से फाइंड कर लेते हैं। Four nine two eight divided by two, ये आता है twenty four hundred and sixty four. Unit क्या आएगा, मीटर स्क्वायर यहाँ पे साथ में। ये हमारे पास उस सर्कुलर रीजन का एरिया आ गया है। अब एरिया का फार्मूला आप यूज़ करेंगे फॉर सर्कल, सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो फार्मूला है या सिंपल जो आपके पास एरिया की जो फार्मूला है पुट करेंगे वो हमारे पास क्या है, pi r square in terms of radius, pi r square, ये इसका फार्मूला होता है, ठीक है। अब ये किसके इक्वल है, twenty four hundred and sixty four के। अब आपने यहाँ से एक्चुअल के अंदर आर की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। अब वो कैसे होगी, पाई साथ में यहाँ पे क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई, इधर आके डिवाइड होगा तो आप यहाँ पे लिखेंगे सिंपल आर स्क्वायर यहाँ पर बच जाएगा, और या इसके अलावा आप पाई की जो वैल्यू है वो पुट कर दें, ठीक है, ताकि आपको कन्फ्यूजन यहाँ से थोड़ी सी आपकी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा क्लियर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पाई हमारे पास होता है ट्वेंटी टू ओवर सेवन, ये बात आपने याद रखनी है, पाई की फिक्स वैल्यू होती है, ठीक है, ट्वेंटी टू ओवर सेवन। तो आप यहाँ पे पाई की जो वैल्यू है पुट कर दें ट्वेंटी टू ओवर सेवन, साथ में आर स्क्वायर क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहाँ लिखें r square is equals to twenty four hundred and sixty four. अब देखें आर स्क्वायर के साथ सेवन क्या हो रहा है, पहले डिवाइड हो रहा है, इसको उधर लेके जाएंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे twenty two r square is equals to twenty four hundred and sixty four को आपने सेवन के साथ करना है मल्टीप्लाई। जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर चले आ जाएगा यहाँ पर seventeen thousand two hundred and twenty forty eight. अब ये इक्वल है हमारे पास ट्वेंटी टू आर स्क्वायर के, हमें जस्ट क्या चाहिए, आर स्क्वायर चाहिए, तो आर स्क्वायर यहाँ बच जाएगा, ट्वेंटी टू यहाँ पर साथ मल्टीप्लाई हो रहा था, इधर आके डिवाइड होगा इस नंबर से ओवर ट्वेंटी टू। तो इस नंबर को जब आप डिवाइड करेंगे ट्वेंटी टू के साथ तो ये आ जाएगा seven eighty four. So r square हमारे पास आ चुका है सेवन हंड्रेड एंड एट्टी फोर, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, हमें सिंपल आर चाहिए, उसका स्क्वायर है, स्क्वायर को ऑफ करने के लिए हम क्या करते हैं, स्क्वायर रूट अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर आप अप्लाई करेंगे square root on both side, taking square root on both side, यहाँ लिख लें आप taking Square root on both sides. तो यहाँ पे अप्लाई करेंगे स्क्वायर रूट, तो ये आ जाएगा R square square root is equals to square root of 784। Cutting करें यहाँ से आर की आर इसके स्क्वायर से, तो ये हमारे पास आएगा square root of this number becomes equals to 28। Okay, तो ये बेटा हमारे पास इसका फाइनल। अब रेडियस का यूनिट क्या होगा, यहाँ पे जो हमें यूनिट गिवन था एरिया का मीटर स्क्वायर था, तो रेडियस का सिंपल होगा मीटर्स। ठीक है, तो आर हमारे पास जो इसका रेडियस है सर्कुलर रीजन का वो क्या आ गया है, वो 28 मीटर आ चुका है। ओके, नेक्स्ट बेटा हम मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के ऊपर। ठीक है, 10 था अभी हमने सॉल्व किया, 11 भी बिल्कुल बिल्कुल कुछ ऐसे ही है क्वेश्चन, ठीक है, जो कि है यहाँ पर। The cost of ploughing a square field is, हमारे पास यहाँ पे है field is 2450 at the rate of rupees 2 per square metre. Okay, ठीक है, हमारे पास जो रेट यहाँ पे गिवन है वो है रुपीज़ 2 पर स्क्वायर मीटर, तो इसको हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। सेम आपने फार्मूला यही यूज़ करना है, बस चेंजिंग थोड़ी सी हम यहाँ पे करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 को पढ़ते हैं, जो कि हमारे पास है the cost of ploughing in a square field is rupees 2450। Okay, तो सबसे पहले जो चीज़ हमें यहाँ पर गिवन है वो हम यहाँ पर लिख लेते हैं। कॉस्ट हमें गिवन है इक्वल है रुपीज़ 2450। ओके, रुपीज़ यहाँ पे साथ में लिख लें आप। ओके, अब इसके बाद हमें गिवन यहाँ पे है रेट भी, और रेट हमारे पास क्या है, रेट हमारे पास है रुपीज़ 2 पर 100 मीटर स्क्वायर। ठीक है, इसको आप अगर कन्वर्ट करना चाहें सिंपल नंबर के अंदर तो आपने 2 को डिवाइड करना है 100 पे, तो ये हमारे पास आ जाएगा 0.02, ठीक है, पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, आ, आपने सिंपल 2 को डिवाइड करना है 100 पे, तो आपके पास सिंपल पर मीटर स्क्वायर का ये रेट आ गया। फाइन। अब उसके बाद हमें बाकी चीज़ें वही हैं जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन नंबर 10 में यूज़ की थी। आपको यहाँ पे गिवन है find the length of the side of the square. Okay, अब हमें यहाँ पे स्क्वायर फील्ड गिवन है। ठीक है, फार्मूला आपने सेम वही यूज़ करना है। एरिया पहले आप फाइंड करेंगे, तो एरिया हमारे पास क्या होता है उसका फार्मूला आप यूज़ करें। आ, हमें अभी जो यूज़ किया था cost is equals to area, cost is equals to area into rate.
फाइन। अब कॉस्ट हमारे पास क्या है, rupees twenty four fifty is equals to area आपने फाइंड करना है और रेट हमें यहाँ पे गिवन है zero point zero two पर स्क्वायर मीटर। अब हमें एरिया फाइंड करने के लिए अगर आप देखें ये नंबर यहाँ पे क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई इधर आएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो इसको हम यहाँ पे लाके डिवाइड कर देते हैं। तो जब आप इसको इधर लाके डिवाइड करेंगे तो इसका पहले आप वीएन बना लें, twenty four fifty over zero point zero two is equals to area. So now area हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा, इन दोनों को आप डिवाइड कर दें, twenty four fifty divided by point zero two, और ये हमारे पास आता है one twenty two thousand five hundred, ठीक है। ये हमारे पास, और इसका जो यूनिट आएगा वो आएगा मीटर स्क्वायर। Fine, clear. अब हमें क्या फाइंड करना है, हमें फाइंड करना है क्वेश्चन को अगर आप फिर से, अ, पढ़ें तो हमारे पास फाइंडिंग के लिए यहाँ पे था find the length of the sides of the square. Okay, हमें एरिया गिवन है जो कि हमने फाइंड कर लिया है। अब एरिया का फार्मूला क्या होता है, एरिया के बाद आपको याद है क्वेश्चन हमने किया था वन और टू बिल्कुल सेम यही कॉन्सेप्ट था कि आपको एरिया गिवन होता था और आपने एक लेंथ फाइंड करनी है स्क्वायर की। तो एरिया का जो फार्मूला है आप यहाँ पर वो पुट करेंगे, ठीक है। वो हमारे पास क्या होता है, एल स्क्वायर। तो एल स्क्वायर हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा, जो गिवन हमारे पास एरिया है one twenty two thousand five hundred. अब एल, अ, सिंपल फाइंड करने के लिए उसका स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा by using square root on both side. तो यहाँ पे लिखेंगे taking square root on both side, ठीक है। तो ये आएगा square root of L square is equals to square root of one twenty two thousand five hundred, ठीक है। तो सिंपल इसकी आप कटिंग कर दें, एल हमारे पास ये आ गया। अब आपने इसको प्रॉपर डिवीजन मेथड के थ्रू, मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, इसको सॉल्व करना है, प्रॉपर आपने वी एन प्रोवाइड करना है, ठीक है, एग्जामिनर को। और उसके बाद आपने इसका जो स्क्वायर रूट आता है वो हमारे पास यहाँ पे आ-, आएगा थ्री फिफ्टी, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे लेंथ हमारे पास उसकी आ चुकी है थ्री फिफ्टी, यूनिट क्या होगा, मीटर्स। ओके क्लियर। ये हमारे पास क्या आ गया, इसका फाइनल आंसर आ चुका है हमारा, अ, लेंथ जो कि हमने फाइंड करनी थी। नेक्स्ट हमारे पास लास्ट क्वेश्चन रह गया है इस एक्सरसाइज का, वो हमारे पास है नंबर ट्वेल्व पे। The area of a square shape lawn is given है हमें। ओके फाइन। तो जो बेटा चीज़ हमें स्टार्ट के अंदर गिवन होती है ना, ठीक है, आपने उसको क्या करना है, इसको रेस कर देते हैं ताकि आपको क्लियर उसका वी एन हम प्रोवाइड कर दें, ठीक है। तो हमें गिवन है area of square shape field, तो हमारे पास शेप कौन सी है, स्क्वायर शेप है, तो यहाँ पे हम लिखते हैं एरिया उसका हमें गिवन है। सो एरिया हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा, गिवन है sixty two thousand five hundred. Okay, next हमारे पास क्या है, a wooden fence is to be laid around the lawn. हमें क्या करना है, हमें इसके जो फील्ड हमारे पास शेप लॉन हमारे पास है, इसके अराउंड एक वुडन की हमने क्या करनी है, एक फेंस क्रिएट करनी है, ठीक है। अब उसके लिए आपको यहाँ पर कितनी लेंथ रिक्वायर्ड होगी वो आपने फाइंड करनी है। उसके लिए आप क्या करेंगे, आ, रेट भी हमें गिवन है वो हम बाद में देखते हैं। पहले आपने क्या करना है, पहले आपने इस स्क्वायर लॉन की जो सिंगल लेंथ है एक साइड की वो फाइंड करनी होगी। अब उसका फार्मूला क्या है, फार्मूला उसका होता है, हमें गिवन एरिया है तो एरिया से पहले आप निकालेंगे सिंगल लेंथ, एल स्क्वायर हमारे पास एरिया होता है, ठीक है, और वो हमारे पास यहाँ पे इसके इक्वल होगा sixty two thousand five hundred के, ठीक है। स्क्वायर को ऑफ करेंगे by using square root on both side, तो ये हमारे पास आ जाएगा square root on both side taking, cutting कर दें यहाँ से और सिंपल लेंथ हमारे पास आ जाएगी। Square root of this number हमारे पास आएगा, इसका आप स्क्वायर रूट फाइंड कर लें, square root of sixty two thousand five hundred becomes two fifty. Okay, ये हमारे पास क्या आ गई है, टू फिफ्टी इसकी लेंथ आ गई है, ठीक है। अब इसका यूनिट यहाँ पे हम देख लेते हैं कि इसका यूनिट क्या साथ साथ रहेगा। स्क्वायर मीटर्स था यहाँ पे एरिया का, तो यहाँ पे क्या आएगा, मीटर आएगा। अब नेक्स्ट हम देखें तो हमें वुडन जो फेंस है, जो आपका स्क्वायर शेप जो लॉन है उसका आपने उसके अराउंड फेंस करनी है, तो वो एक्चुअली होता है पेरीमीटर, ठीक है। जो भी चीज़ बाउंड्री के अराउंड आप फेंस करेंगे वो किस में आती है, वो आती है पेरीमीटर के अंदर, ठीक है। तो आपने पहले अब इस लेंथ को यूज़ करते हुए इस लॉन का पेरीमीटर फाइंड करना होगा पहले, ठीक है। तो यहाँ पे आप फाइंड करेंगे इसका पेरीमीटर। अब इसका फार्मूला हमारे पास होता है फोर एल फॉर स्क्वायर, यानी कि स्क्वायर के लिए इस पेरीमीटर का फार्मूला क्या होता है, फोर एल होता है, ठीक है। अब लेंथ हमारे पास है वो आप यहाँ पर पुट कर दें, फोर के साथ कर देंगे उसको मल्टीप्लाई, तो ये आएगा वन थाउजेंड, यानी कि टू फिफ्टी फोर से क्या होता है वन थाउजेंड मीटर्स। इतनी लेंथ की आपको वुडन वो चाहिए होगी जिसका आपने फेंस करने के लिए जो आपने वुडन यूज़ करनी है। अब इसके बाद भी आपको एक और चीज़ गिवन है कि आपको यहाँ पर रेट गिवन है पर स्क्वायर मीटर का, पर पर मीटर का, ठीक है, वो है फिफ्टी रुपीज़ कि आपने अगर एक मीटर वुडन फेंस करनी है बाउंड्री के अराउंड, उसकी जो कॉस्ट है वो हमारे पास क्या है, वन थाउजेंड मीटर्स। तो आपने अब इसको मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, या आपने इसको मल्टीप्लाई करना है विद वन थाउजेंड, ठीक है। यानी कि फार्मूला अगर मैं देखूँ तो आपने फार्मूला वही यूज़ करना है, उसको आप मॉडिफाई कर लें कॉस्ट के लिए। कॉस्ट हमारे पास आई थी, फाइंड आपने की थी बाय यूजिंग फार्मूला, एरिया आपने पहले यूज़ किया था तो अब आप यूज़ करेंगे पैरामीटर, ठीक है, और इसको आप करेंगे मल्टीप्लाई विद रेट के साथ, ठीक है, और रेट हमें गिवन है। हमारे पास जो पैरामीटर है पी फॉर पैरामीटर वो हमारे पास है वन थाउजेंड, यहाँ पे लिखिए वन थाउजेंड, और हमें रेट गिवन है फिफ्टी रुपीज़ पर मीटर का, ठीक है। जब इन दोनों को आप करेंगे मल्टीप्लाई तो ये आएगा फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आपको रिक्वायर्ड होंगे इस पूरे यानी कि इतने एरिया के स्क्वायर लॉन, स्क्वायर लॉन को फेंस करने के लिए, ठीक है। तो ये उसकी रुपीस में आ गई है कॉस्ट। तो ये था बेटा हमारे पास आपके लास्ट क्वेश्चन का सॉल्यूशन। होप सो आपने ये एक्सरसाइज अंडरस्टैंड कर ली होगी, इंजॉय की होगी। मैं तो कहता हूँ बड़े आसान अंदाज में आपको ईच एंड एवरी स्टेप समझाने की हमने कोशिश की है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।